स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग urdu_grammar को पढ़ने वाले हैं। आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था, कमेंट आप लोग बार बार कर रहे थे और आप ही सभी लोगों के डिमांड पर जो है ना ये urdu_grammar मैं फिर से स्टार्ट की हूँ। हालांकि urdu_grammar आप लोगों को पहले पढ़ाया जा चुका है, वीडियो अवेलेबल है, आप लोग यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। लेकिन आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा डिमांड था कि मैम फिर से urdu_grammar स्टार्ट कीजिए, एकदम नए अंदाज में, एकदम नए जोश और जुनून के साथ, ठीक है। तो आज के इस वीडियो से स्टार्ट हो रहा है urdu_grammar स्पेशली फॉर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ। जी हाँ, आज का ये जो urdu_grammar है ये फॉर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ यानी कि क्लास दसवीं और बारहवीं के लिए है, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आप किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि urdu_grammar लगभग सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं और urdu_grammar का तो एक ही सिलेबस होता है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, एक और बात, आप सभी लोगों के डिमांड पर ही ये urdu_grammar मैं स्टार्ट की हूँ, तो फिर शर्त ये है कि आप लोगों को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि urdu_grammar का ये सीरीज़ चलते रहे और हर एक टॉपिक को कवर कराया जाए, तो फिर आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करके स्टूडेंट को जोड़ना होगा, ठीक है। ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट रहते हैं तो फिर वो पढ़ाने में मज़ा आता है, वो एक्साइटमेंट, वो मोटिवेशन अंदर से अपने आप ही आ जाता है। तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हो सके तो स्टेटस लगा दीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए, जितने भी आप लोग के पास व्हाट्सएप ग्रुप है चाहो तो आप शेयर कर देना है, और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म पर जोड़ना है ताकि ये urdu_grammar का सीरीज़ लगातार कंटिन्यूअस चलते रहे, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को कर दें लाइक, और चैनल पर नए आए हैं तो कर दीजिएगा फटाफट सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन तभी आप तक सबसे पहले पहुंचेगा जब आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हो। तो मेक श्योर कि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो। तो चलिए urdu_grammar के अंतर्गत सबसे पहला टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं Ism के बारे में। Ism जिसको इंग्लिश में कहा जाता है नाउन और हिंदी में कहा जाता है संज्ञा। अच्छा हाँ, एक और बात, वीडियो के लास्ट तक पहुंचते पहुंचते आप लोगों को क्वेश्चन दिया जाएगा एज अ होमवर्क, यानी कि होमवर्क के तौर पर मैं आप लोगों को से क्वेश्चन पूछूंगी और उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इससे पता चलेगा कि आप लोग टॉपिक समझे हैं कि नहीं, और अगर समझ गए हैं तो क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो वीडियो के लास्ट में आप लोगों को मैं क्वेश्चन दूंगी और उसको आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है। लेकिन सबसे पहले इस टॉपिक को समझ लीजिए, तभी तो आप लोग क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो समझिए यहाँ पर Ism जिसको हिंदी में कहा जाता है संज्ञा और इंग्लिश में कहते हैं नाउन। आप लोग बचपन में याद किए होंगे, noun is the name of person, place और थिंग। किसी भी व्यक्ति, स्थान, जानवर या फिर किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं हम लोग, संज्ञा, और इंग्लिश में noun. In the same way Urdu में भी यही बात है, यानी कि किसी भी इंसान यानी कि किसी भी शख्स, किसी भी जानवर या फिर किसी भी जगह या फिर किसी भी चीज़ का नाम क्या कहलाता है? Ism कहलाता है। Ism का मतलब आप समझिएगा नाम। अब वो चाहे किसी भी चीज़ का नाम हो, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उसका कोई ना कोई एक नाम है, उसी नाम को क्या कहते हैं? Ism कहते हैं। हमारा कोई ना कोई नाम है तो हमारा नाम क्या कहलाएगा? Ism कहलाएगा। इसका नाम है मार्कर, तो मार्कर क्या कहलाएगा? Ism कहलाएगा। इस चैनल का नाम है Gyapan Academy, तो Gyapan Academy क्या कहलाएगा? Ism कहलाएगा। आपका कोई ना कोई नाम होगा तो आपका नाम क्या कहलाएगा? Ism कहलाएगा। मतलब कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ का नाम क्या कहलाता है? Ism कहलाता है। अब देखिए मानी के लिहाज से ना Ism की दो किस्में होती हैं, यानी कि दो टाइप होते हैं। पहला है इस्म ज़ात और दूसरा है इस्म सिफ़त। एकदम डीपली हम लोग समझ रहे हैं। इस्म ज़ात उस इस्म, उस नाम को कहते हैं। Ism का मतलब क्या समझना है आप लोगों को? नाम। तो इस्म ज़ात उस इस्म, उस नाम को कहते हैं जो किसी वजूद या फिर हकीकत को ज़ाहिर करे। देखिए यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, जो किसी वजूद या फिर हकीकत को ज़ाहिर करे, यानी कि इस दुनिया में जो चीज़ें हकीकत में हैं, जिसका वजूद है इस दुनिया में, उस चीज़ के नाम को हम लोग क्या कहते हैं? इस्म ज़ात कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कलम, कलम का वजूद इस इस दुनिया में है ना, यानी कि हकीकत में इस दुनिया में कलम है, तो कलम क्या कहलाएगा? इस्म ज़ात कहलाएगा। उसी तरीके से किताब, बताइए किताब इस दुनिया में है ना, यानी कि किताब हकीकत में है, किताब का वजूद इस दुनिया में है, तो किताब क्या कहलाएगा? इस्म ज़ात कहलाएगा। उसी तरीके से महमूद, सलीमा, महमूद नाम का कोई लड़का है, सलीना ना, सलीमा नाम की कोई लड़की है, यानी कि उनका वजूद है इस दुनिया में, क्या कहेंगे इसको? इस्म ज़ात कहेंगे। दीवार, जी हाँ दीवार, ये जो बोर्ड टंगा हुआ है ये दीवार के सहारे ही टंगा हुआ है, यानी कि दीवार भी इस दुनिया में है, आप लोग देखे भी होंगे, तो दीवार क्या कहलाएगा? इस्म ज़ात कहलाएगा। ज़मीन, बकरी, लिबास, व्हाटएवर, मतलब आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें आती हैं जिसका वजूद इस दुनिया में है, तो वो सभी चीज़ों के नाम क्या कहलाएंगे? इस्म ज़ात कहलाएंगे। ठीक है, अब दूसरा जो टाइप है Ism का, दूसरा टाइप यानी कि दूसरा किस्म, वो है इस्म सिफ़त। सिफ़त का मतलब समझिए, इस्म सिफ़त का मतलब समझिएगा एडजेक्टिव, यानी कि हिंदी में इसको कहा जाता है विशेषण। इस्म सिफ़त को हिंदी में क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं, और हिंदी में कहा जाता है एडजेक्टिव, यानी कि वह नाम जो किसी की विशेषता बताए, किसी की सिफ़त यानी कि उसकी क्वालिटी बताए, उसी को क्या कहते हैं? इस्म सिफ़त कहते हैं। खुसूसियत, देखिए उर्दू में क्या कहा जाता है? खुसूसियत, यानी कि वह नाम जो किसी की खुसूसियत, उसकी क्वालिटी बताए, उसकी विशेषता बताए, उसको कहते हैं हम लोग इस इस्म सिफ़त। जैसे कि सलीमा खूबसूरत है, कैसे पता चल रहा है सलीमा कैसी है? सलीमा की विशेषता, सलीमा की खुसूसियत, सलीमा की क्वालिटी पता चल रही है खूबसूरत इस लफ्ज़ के वजह से। तो ये खूबसूरत जो नाम है ना, इसी को क्या कहेंगे? इसी को कहेंगे इस्म सिफ़त। महमूद नेक लड़का है, बताइए इसमें इस्म सिफ़त कौन है? तो महमूद नेक लड़का है।
महमूद की क्वालिटी पता चल रही है कि ये कैसा लड़का है, तो नेक लड़का है, नेक लफ्ज़ से पता चल रहा है महमूद की क्वालिटी, खुसूसियत पता चल रही है, तो नेक इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे, ism sifat कहेंगे। उसी तरीके से घोड़ा तेज़ है, घोड़ा की क्वालिटी पता चल रही है तेज़ इस लफ्ज़, इस इस्म के ज़रिए, तो तेज़ इस इस्म को क्या कहेंगे, ism sifat कहेंगे। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए बिल्ली काली है, तो बिल्ली की क्वालिटी पता चल रही है कि बिल्ली काली है, काली लफ्ज़ से, तो काली क्या कहलाएगा, तो ism sifat कहलाएगा। I hope आप लोगों को यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, ism sifat किसे कहते हैं ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर ज़रा Mausoof को समझिए, क्योंकि टेंथ ट्वेल्थ में ऐसा हो नहीं सकता है कि ism sifat और Mausoof से क्वेश्चन ना पूछे, तीन चार क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। क्वेश्चन पूछने का वही तरीका रहता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Mausoof की पहचान करें या फिर मुंदरजा ज़ैल में से ism sifat की पहचान करें। कोई भी एक लफ्ज़ देगा कि महमूद नेक लड़का है, महमूद क्या है, नेक लड़का है, महमूद नेक लड़का है, इसमें आप बताएं कि इसमें सिफ़त कौन है, और नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, महमूद नेक लड़का है, ठीक है। तो इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पर समझिए Mausoof किसे कहते हैं। देखिए जिस इस्म के ज़रिए किसी की क्वालिटी यानी कि खुसूसियत पता चले उस इस्म को तो कहते हैं ism sifat, ये आप लोग समझ गए हैं। लेकिन जिसकी क्वालिटी बताई जाए, जिसकी खुसूसियत बताई जाए, उसको कहा जाता है Mausoof. यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, सलीमा खूबसूरत है, सलीमा की क्वालिटी पता चल रही थी खूबसूरत लफ्ज़ के ज़रिए, यानी कि खूबसूरत ये जो लफ्ज़ है ये इस्म है, ये क्वालिटी बता रहा है, तो इसको कह देंगे ism sifat। लेकिन किसकी क्वालिटी बता रहा है, किसकी खुसूसियत बताई जा रही है, तो सलीमा की, तो सलीमा क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी क्या, Mausoof। जी हाँ, जिसकी क्वालिटी बताई जाए उसी को क्या कहते हैं हम लोग, Mausoof कहते हैं। उसी तरीके से महमूद नेक लड़का है, बताइए इसमें Mausoof कौन होगा, इसमें Mausoof होगा महमूद, क्योंकि महमूद नेक लड़का है, महमूद की क्वालिटी बताई जा रही है, तो महमूद हो जाएगा Mausoof और नेक हो जाएगा ism sifat। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए घोड़ा तेज है, तो घोड़ा तेज है, घोड़ा की तो क्वालिटी बताई जा रही है तेज़ लफ्ज़ के ज़रिए, तो तेज़ हो जाएगा ism sifat। लेकिन किसकी क्वालिटी बताई जा रही है, तो घोड़ा की, तो घोड़ा हो जाएगा क्या, Mausoof। उसी तरीके से बिल्ली काली है, काली ये तो क्वालिटी बता रहा है बिल्ली की, तो काली हो जाएगा क्या, ism sifat। लेकिन किसकी क्वालिटी बता रहा है, बिल्ली की ना, तो बिल्ली हो जाएगा Mausoof। तो I hope आप लोगों को Mausoof समझ में आ गया होगा, इसमें सिफ़त समझ में आ गया होगा, इसमें ज़ात समझ में आ गया होगा, एंड ओवरऑल आप लोगों को पूरा इस्म समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब वो घड़ी आ गई है जहाँ पर मैं आप लोगों को क्वेश्चन दूंगी और आप लोगों को कमेंट बॉक्स में उसका आंसर लिख कर बताना है। इसमें ज़ात समझ में आ गया है आप लोगों को, तो इसमें ज़ात का कम से कम पंद्रह एग्जाम्पल आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है, पंद्रह एग्जाम्पल, ठीक है, पंद्रह उदाहरण इसमें ज़ात का आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है, ठीक है। उसके साथ Ism sifat के लिए यहाँ पर देखिए मैं क्वेश्चन लिख दी हूँ, ए से लेकर जे तक है। ए में है तालाब का पानी साफ़ है, बी में है तेज़ धूप में रहने से साजिद काला हो गया है, सी में है आज का खाना बहुत अच्छा था, डी में है तुम बहुत चालाक हो, ई में है चोर कीमती हीरा लेकर तेज़ी से फ़रार हो गया, Gyapan Academy के शागिर्द बहुत होशियार हैं, मुश्किल सवालात को बनाने के लिए तेज़ दिमाग होना चाहिए, तुम मेहनती हो, अल्लाह तुम्हें नेक मकसद में कामयाब करे, बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला, ठीक है, काली भैंस लाल कपड़ा देकर हमारे तरफ तेज़ी से दौड़ी, ठीक है। तो यहाँ पर दस सेंटेंस है ए से लेकर जे तक, ये दस सेंटेंस है और इसमें आप लोगों को बताना है कि इसमें सिफत कौन है और Mausoof कौन है। मतलब कि ये दसों सेंटेंस को एक एक करके पढ़िए। जैसे कि ऑप्शन देखिए यहाँ पर पहला सेंटेंस है तालाब का पानी साफ़ है, तो इसमें आप लोगों को बताना है कि इसमें सिफत कौन है और Mausoof कौन है, ठीक है। उसी तरीके से तेज़ धूप में रहने से साजिद काला हो गया, इसमें आप लोग को बताना है इसमें सिफत कौन है और Mausoof कौन है। इसी तरीके से दसों का दसों जो सेंटेंस है इसमें आप लोगों को इसमें सिफत और Mausoof की पहचान करनी है और कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है, ठीक है। ये आप लोगों का हो गया होमवर्क। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए आप अपना होमवर्क कंप्लीट कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। स्क्रीनशॉट लेने से पहले आप लोग फटाफट कर दीजिए वीडियो को लाइक, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आप लोगों से कहती हूँ बार बार, ताकि नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे तो, ठीक है। तो अब ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो, urdu_grammar का ये सीरीज़ कंटिन्यूअस चलते रहे, तो फिर स्टार्टिंग में ही आप लोग को बताइए कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि सभी स्टूडेंट तक पहुँचे और काफ़ी संख्या में स्टूडेंट जुड़ें, ठीक है। और ये urdu_grammar का सीरीज़ लगातार कंटिन्यूअस चलते रहे, तो आप लोग को ये काम करना है, कमेंट बॉक्स में भी लिख कर बता दीजिएगा। तो चलिए हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।